देखिए कि सैनी कैसे सिकंदर बने वो भी आज हमने देख लिया इन नतीजों के साथी और उनकी खुशी वो साफ जाहर हो रही थी जिसका जिसकी जीत का श्रेहालंकि वो दिखा रहे हैं कि प्रदान मंत्री नरेंद्र मुदी की नीतिया हैं लेकिन यह देखिए आप जड़ा आपको हम तस्वीरे पे दिखा रहे हैं कैसे सैनी बने सिकंदर हरियाना 90 सीटे लेकिन बीजोपी 50 सीटों पर जीत दर्च करती हुई दिखाई दे रही है नतीजों में यह आगे बढ़ता हुआ और कॉंग्रस प्लस 35 सीटों पर फिलहाल आगे है आइनलडी प्लस दो और अ लगता नहीं कि तस्वीर और कोई अलग बहुत हटकर दिखाई देगी प्रियंका हमारे साथ लगातार कॉंग्रस की नेता हमारे साथ जुड़ी हुई है कॉंग्रस की प्रवक्ता प्रियंका जी अभी भी आप इंतजारी करेंगी आप मान रही है कि चूक तो हुई है और च तरीके के आस्वस्त हूं कि जिस तरह का कैंपेज जिस तरह की गारइंटी समय दी ओ जनता के मूल मुद्धों को ध्यान में रख hm और यह चुनाव वाकई में जो मुद्ध थे, उस्थानी यह मुद्ध थे, जिसमें आपके छोटे-छोटे मुद्धे होते हैं, और नौकरी की समस्या, महगाई की समस्या, यह नहीं पूरी तरीके से हमने केंदेत रखा उन्ही विंदू उपर, हम किसी तरह हैं को बाटने जै कि जिस तरह से हमने एक जुट होकर पूरी 36 जातियों को एक साथ समेटने की कोशिश की उनके वुद्दों को समेटने की कोशिश की वो तारीफे काविल था उसके साथ में जिस तरह का कामपेन नेगिटिव भारती जन्ता पार्टी ने चलाया और जिस तरह से वोटों की सवाल उठा रहे हैं आप सवाल जन्ता पर भी उठा रहे हैं ना क्योंकि यह जो मेंडेट है यह जो नतीजा है वो तो जन्ता नहीं तै कि किसे जताना है और किसको किस पर उन्हें भरोसा करना है यह तो पूरी तरीके से उनका अधिकार है पर यह अधिकार जिस तरह से हम हम माहमें मुद्व की बात करें हैं, तो हम पूरी तरीके से जएन्विन मुद्दे थे हो, जणता के मुद्दे थे और लगातार हम देख रहे थे कि उसको जाहें जो आपके exit agrad के आखड़े हूँ, जाहें जणता का mood हो, चाहें जो survey हो, जिस तरह ऐसे निकल के आ रहे थे, वो Congress के favor में थे, अचानक से सारी तस्वीर change हो जाती है, और उसका reason क्या हो दा है कि Election Commission की website पूरी तरीके से जो है दो-तीन गंटे freeze भी रहती है, लगादार हमें ये complain करनी पड़ती है, तो पूरी तरीके से Election Commission की आज भी जंता के साथ कड़े हैं, और पिपक्ष में होगे तो भी जंता के साथ कड़े रहे हैं कि हमने हमारा campaign काबिल है, उसकी तारीफ होनी चाहिए और की जानी चाहिए, आप खुछ कोई मूझ से कर रहे हैं, लेकिन हमारे आप एक expert हैं, शोरान साब ये कह रहे हैं कि दरसल आप लोगों को आपकी गुटबाजी ही ले डूबी, आपसी मद्भेट से आप लोग उबर ही नहीं पाए, चाहे अलग-अलग जिस तरह से च्छतिस जातियों के बात ही तो उसक्ता नहीं पूरी तरीके से अपने पूरी सरीता यहाँ दोगा एक साथ यह जो की और साथ में किसानलों के इसलुक के मुद्दों पर लगातार हैं मुकर बोलते रही ऊंकि प्रियंक आपकी मजबूरी में समझ सकती हूँ आप अभी भी लेकिन ये मानने को तयार नहीं है लेकिन हमारे एक्सपर्ट लगातार कह रहे हैं कि कॉंग्रस को इस पर मंतन करने की जरूरत है मैं अपने गेस्ट के पास यहाँ पर आपको लिए चलती हूँ और नहरा जैब आपसे मेरा सवाल क्योंकि अभी भी कॉंग्रस तो नहीं मानने को तयार है कॉंग्रेस से कह रहे है कि दरसल वो तो धानली तक क्या रोप लगा रही है वो कह रहे है कि जस दिन चुनाव होने वाले थे उस दिन की इन लोगों ने धानली जिसके वैसे नतीजे ऐसे आ रहे है मेरा मानना तो यह है मैं ग्राउंड पे रहा तो यह इलेक्शन जो था वो कॉंग्रेस लड़ तो रही थी लेकिन वो बीजेपी के साथ नहीं लड़ रही थी आपस में लड़ रही थी तो पहली बात तो यह है दूसरी बात यह है कि यह चुनाव था जो भी कॉंग्रेस को तो इच्ट पी खिलाब था ये अजो लग रही थी या हमें भी जो लग रही थी वो एक जनता का तब का उभी जेपी के खिलाब था अ उस से तॉ तो इससे ये लग रहा था Congress को कि ये आप है। ये Congress है तो Congress में तो जो लडाई देखि अमने वो टिक-टों की मारा मारी में कि वहां बीड देखी ग्राउंड पे तो कोई कोई है आपका बलोक थे लेकिन आपस में लड़ाई इनको लेटी याप आप ये कह रहे हैं कि कॉंग्रेस दरसल कॉंग्रेस को एक option के तौर पर देख तो रही थी जंता लेकिन कॉंग्रेस ने उस तरीके से ना तो काम किया और ना ही जंता का भरोसा जीत पाई जिसकी वज़ासे हालात फिलहाल ये दिखाई दे रहे हैं। की तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे